वीडियो को इसे आज की विडियो बेरे में आपको बात करूंगा यूनिट टेस्ट के बारे में जिया आगाई जैसे कि इक इसके बाद Guerra मेंग से स्वाक पर स्यांवन सिर्फार लेंगेशन कर अपर प्रदॉप्सी अशून होँ को स्वाल मन फेल्ट खेंकर प्रणलंग आप प्रयुचन 629 तो मेंग दिया कहा है वाहच मेंग्रानार 206 फैल्कलाइन आलपनी आलकेलीन जेडए लिवब्स प्रवला में आलकॉहल तकन इन एक्सक्राइप एक्सक्राइब रिपले के साथ और भी दिया गया है a compound X is formed by the reaction of a a carbolic acid C2H4O2 and an alcohol in the presence of few drops of H2SO4 the alcohol on oxidation with alkaline KMNO4 followed by addition edification gives the same carbolic oxalic acid as used in the reaction give the names and structures of carbolic acid and the compound X तो यह वहाला question है, next page में चारत है basically, मैं आको वहता दू अगर आपको इसका pdf चाहिए, तो आप मुझे whatsapp में message कर सेता हो, whatsapp में मैं उपका अपना pdf send कर दूँगा, इस question पर बढ़ गा, और जितने भी मेने previous question papers बनाये है, cbsc के बारे में तो जो प्रेक्ट मेशिन पर्स क्वेश नमर दिख पर्दा इसके में बाग दिखेँ अधिधे प्रिश बेह ऑड दिखेँ आफ दिखेँ तो आप से यहीं निट इस ने पर दिखेँ टेरा जो एंग करी त्रीम अजपार दिखेँ नमर पूसिब टुट्टरल इसम पर दिखे दिखें, metal that can be cut with a knife, उसके बाद दिखें, lustrous non-metal, इहाप आपको नाम मेंशिन करने, सारे में सारे नहीं पर रहा हूँ, आप देख लिजे, Question No.13, Will the aqua solution of MGU or conduct electricity, if yes, give reasons for your answer, why do ionic compounds have high melting and boiling points, तो यह वाले सारे questions say, give the structural differences between saturated and unsaturated hydrocarbons, with two examples, उसके बार दिखिए what is a functional group give examples of four different functional groups तो यह रहा पूरा question यह रहा chemistry का class 10 के question paper यह unit test का बहुत ही most important question है सब्सक्राइब को तो मिलते हैं अगले वीडियो मा और एक इंफर्मेटिव वीडियो के साथ